next जो trick है safari के अंदर आप चाहते हो कि आप जितनी सारी tapes open है उन सारी tapes को एक साथ link copy ना करें बलकि आपको particular कुछ tapes का ही link copy करना है तो आप यहाँ से इसको hold कर कर रखें और आप जिस जिस वाले link को यहाँ से copy करना चाहते हैं उसको यहाँ पर tape करें आप अपना notes के अंदर जाते हैं notes के अंदर जाकर यहां से आप इसको drop कर दिजिए इसमें आपको कुछ अलग इंटरफेस मिलेगा इस तरह से आपका इंटरफेस होगा आपका link copy होने का इसमें आपका जैसे browser में photos वगेरा है वो भी आपर आ जाएगी